बड़ी प्यारी कथा है भगवान ने चरण दाबे भगवान अपनी भक्तों को मिलते हैं अवस्था जब शुद्धतम हो जाती है करने में भी बड़ी आसान है करने में आसान है और अव्या है कभी ख्षय नहीं होती है कभी व्या नहीं होता भक्ती एक बार किसी ने जिसने की है उसकी भक्ती नश्ट नहीं होती कभी नहीं कैसे होगी जिसने भगवान की भक्ती की है वो भक्ती तो इटर्नल है आध्यात्मिक है आध्यात्मिक ताका कभी नाश्ट नहीं होता प्रेम इटर्नल है प्रेम सांसारिक वस्तु नहीं है लोगों ने सांसारिक वस्तु को प्रेम कहके पुकाराए वो बात जुदा है जैसे किसी लड़के का एक लड़की के शरीर को देख करके आकर्शन हो जाता है और वो कहता है कि मुझे प्रेम हो गया यह शब्द यहां उप्युक्त नहीं है आकर्शित हो गया यह तो उप्युक्त है उसके सुन्दर बदन को देख करके बलड बॉंस के बने हो यह शरीर को देख करके उसकी चमड़ी को देख करके आकर्शित हो गया आकरशिक सब तो उप्यूगता है लिए प्रेम हो गया बड़ी बात है प्रेम तो आत्मा से आत्मा का होता है उसी को प्रेम कहा जाता है प्रेम तो आत्मा का पर्मात्मा से होता है उसी को प्रेम कहा जाता है प्रेम शरीर के इस्तर पर होता है उसे प्रेम नहीं कहा जाता, उसे तो काम वासना कहा जाता है, लश्ट कहा जाता है मन के इस तरपर होता है, उसे भी प्रेम नहीं कहा जाता, वो भी भौतिक इस तरपर ही है इसलिए उसको भी अटेश्मेंट कहा जाता है, इंटर्टेर्मेंट कहा जाता है मनो रंजन कहा जाता है कि मेरा मनो रंजन उनके साथ होता है प्रेम नहीं प्रेम तो होता है आत्मा से आत्मा के साथ ब्रह्मिस्तर पर प्रेम होता है उससे नीचे नहीं तो ये अव्य है इराज विद्या है अर्जुन और गुप्त से गुप्त है राजविद्या राजगुयम पवित्रम अति पवित्र है इदम उत्तमम और ये उत्तम भी है इसते उत्तम कोई नहीं है राजविद्या राजगुयं पवित्रम इदम उत्तमं प्रतक्षाव गमं धर्म्यं धर्म का मुकुट है करने में प्रतक्ष पलदायनी है सुसुकुम आनंद की दाता है परमानंद की दाता है कर्तुम अव्ययों करने में आसान भी है और अव्यय है कभी नाश नहीं होता भक्ती का कभी नाश नहीं होता इसलिए तो भगवान घोसना करते हैं कि नयमे भक्ता हो प्रनिश्यती अर्जुन मैं सत्प्रतिग्या करता हूँ मेरे भक्त का कभी नाश नहीं होता क्यों नहीं होता कि भक्ति का नाश नहीं होता भक्ति इटर्नल है आध्यात्मिक है तो भक्ति का नाश फोर एवर है आपका मनोरंजन भंग हो सकता है कामवासना भंग हो सकती है लिए भक्ति जो प्रेम है जो आध्यात्मिक प्रेम है वो कभी नश्ट नहीं होता प्रतक्षावगमम धर्म्यम सुसुकम करतुम एवियम तो भगवान स्री कृषिन की भक्ती स्रेष्ट है सर्व स्रेष्ट है जिसके इरदे में सुरदा है वो इसका लाब उठाता है सुरदा बिना कुछ नहीं मिलता सुरदा इस दा फाउंडिशन सुरदा नीम का पत्थर है तो यदि सुरदा इरदे में तो आपकी भक्ती रूपी बिल्डिंग भौत इसका इक्रेप पर बन जाए भक्ती का पहाड लग जाएगा परमात्मा को आना ही पड़ेगा परमीश्र को आना ही पड़ेगा उस गोविंद को आपके लिए आना पड़ेगा गरूर की सवारी करके सिमर सिमर नर उतरई पारा भगवान का इस्मर्ण सबसे स्रिष्ट तसमा सर्वेशु कालेशु मामनु इस्मर्युद्चा सभी कालों सभी औस्थाओं में यह अर्जुन मेरा इस्मर्ण कर इस्मर्ण भक्ती हैं सरवन भक्ती है सुनना भगवान के विश्टे में सुनना भक्ती है रास्ते बतलाएं भगवान को प्रसंद करने के नव मार्गों से भक्ती प्रबल होती है आपकी ये दिन में से कोई व्यक्ति एक भी मार्ग को सब प्रतिशत अंगीकार कर ले यानि पूरी तरह से उस मार्ग पर चले तो उसको भी भगवान की फ्राप्ति हो जाती है दास्ता में भगवान की सेवा है भगवान की सेवा वात्शल्यता में भी है मा यशुदा मक्षन निकालके भगवान सरी कृष्ण को खिलाती है ये वात्शल्य भक्ती है हनुमान जी भगवान शरी राम की सेवा करते हैं ये दाश्य भक्ती है बिदुर जी विवीश्र्ण ये सव दास्वक्ती के इस्तंभ है है स्रेष्ट भक्त है शिरोमनी भक्त है प्रेमा भक्ती गोपियों की है स्रेष्ट भक्ती परम स्रेष्ट भक्ती है गोपी भाव स्रेष्ट भाव है इससे उपर कोई भाव नहीं इस सबसे स्रेष्ट भाव है भगवान से प्रेम करना भगवान की प्रेमी का बन कर यह आत्मा भगवान का अंश है भक्त दो प्रकार से भगवान को प्रसंद करते हैं या तो प्रेमी बन कर या प्रेमी का बन कर प्रेमी का का भाव प्रेमी भाव से भी स्रेष्ट है प्रेमी भाव सखा भाव है स्रेष्ट है अर्जुन का भाव है उधव का भाव है सुग्रीव का भाव है इस रिष्ट भाव है लेए प्रेमी भाव इससे भी सरिष्ट है वो गोपी भाव है भगवान को आलिंगन करने के अभिलाश आए भगवान के साथ विहार करने के अभिलाश आए भगवान को अपने दिल में समाए बसाए रखना दिन और रात और उनकी विरह में थड़पना ये उच्छतम गोपी भाव है भगवान के लिए मा ये शुदा माखर निकालती है ये वात्सल भाव है भगवान को अपना पुत्र समझ के पालती है ये वात्सल भाव है जैसे एक माँ अपनी पुत्र का हर तरह से ध्यान रखती है उसी प्रकार से भगवान को हर प्रकार से सुख देना चाता है उनको सुखी करना चाता है उनको प्रसंद करना चाता है पुत्रुवत ये वात्शल भक्ती है तो आपके अंदर जो भी भाव प्रगट हो रहा हो सच्चे रूप से उसी भाव में आप भक्ति कीजिए लिए दास भाव स्रेष्ट भाव है दास भाव से दास भाव भी हमको प्राप्त हो तो हम बड़े भाग साली है गोपी भाव तो बहुत उचा इस्तर है वहाँ पर त्यार नहीं दीजिए ये संसार में बठके हुई आत्माओं को कहां से गोपी भाव मिलेगा दास भाव मिल जाए उसके लिए अनुग्रह कीजिए प्रार्तना कीजिए भगवान से कि हमको अपना दास बना लो मीरा भाई दास भाव मांग रही है कि हमको चाकर बना लो हमको चाकर राको गोविंद हमको कुछ मत दो हमको अपना लौकर राक लो मीरा भाई एक स्रेश्ट भक्त भी चाकर बनने को प्रार्तना कर रही है फिर हम बोले कि हम गोपी भाव में चले ही आए ये तो आपकी भक्ती प्रकरता पर जाती है तब गोपी भाव उद्य होता है आपकी भावना में ये प्रत्थम दर्जा नहीं है ये तो पाँच्वा दर्जा है पहले दर्जे पर शांत भाव है दूसरे पर दाश्ट भाव है दासका भाव तीसरे पर सखा भाव है चोथे पर बात्सल लबावे पांचवे पर उत्तम सिखर पर जाके गोपी भावे इसलिए हमको भगवान की सेवा करते हुए भगजन करना चाहिए भगवान की सेवा जिसनी भी सामर्थता हो उस सामर्थता से भगवान की सेवा करनी चाहिए यह भगवान की प्रिर्णा है हमको भगवान इस राजविद्या का वरणंग करते हुए आगे बढ़ रहे हैं और कह रहे हैं कि एसरद्धाना पुर्सा दर्मश्याष्य परंतप एप्राप इमाम निवर्तंती मृत्यु संसार वर्त्मनी बगवान कहते हैं कि जिन पुर्सों के इर्दे में सुरद्धा ही नहीं है दर्म के बारे में कुछ वो जानते ही नहीं है अधरम में इस जिनोंने कदम रखा हुआ है यह अज्ञानता में भ्रमित हो रहे हैं अंदेरे में चल रहे हैं उजाले को पहचानते ही नहीं जिनके एर्दे में कोई सरद्धा नहीं यह छोटी मोटी सरद्धा है तो वो डगमगाती हुई जैसी सरद्धा जिसे कोई value नहीं ऐ सरद धाना पुरसा धर्मश्याष्य परंतप ऐ प्राप्यमाम निवर्तंते मृत्यू संसार वर्त्वनि ऐसे पुरुष्तों बार बार यह संसार में ही मृत्यू के ग्रास बनते हैं मृत्यू के आहार बनते हैं ऐ प्राप्यमाम वो मुझे प्राप्त नहीं करते हैं कैसे प्राप्त करें लिए भगवान ने तो बोल दिया आप लोग भी जानते हैं मिना सरद्धा के आप भगवान को कैसे प्राप्त करोगे आप भी जानते हैं इस बात को लिए भगवान ने भी बोल दी ओबात भगवान सिंपल सरल इर्दे से यह ग्यान दे रहे हैं सरल इर्दे में जो आया उन्होंने बोल दिया कि अगर सर्दा नहीं है तो तुम कैसे मुझे प्राप्त करोगे जब तुम धर्म के बारे में जानते ही नहीं तो मुझे कैसे प्राप्त करोगे जब आत्मा का घ्यान भी तुमको नहीं है कि तुम एक आत्मा हो तो मुझे कैसे प्राप्त करोगे मुझे कैसे जानोगे जब तुम इतना ही जानते हो कि मैं एक शरीर हूँ अब मैं बुड़्डा हो गया, अब मैं मर गया तो तुम धर्म के बारे में क्या जानते हो, कुछ नहीं जानते जो कुछ नहीं जानते और कुछ भी सरद्धा तुमारे अंदर नहीं है तो भला मुझे कैसे प्राप्त करोगे अरे मुझे प्रात कमे के लिए तो आपके इर्दे में द्रड स्रद्धा होनी चाहिए मेरी द्रड सतत भक्ती होनी चाहिए मेरा सतत इस्मरन होना चाहिए मुझसे प्रेम होना चाहिए सतत ज़से तेल की दार सतत गिरती है ऐसे प्रेम सतत बहना चाहिए रिदे से भगवान की प्रति तो सरद्धाई नहीं तो भगवान की प्रति कैसे होगी ऐसरद्धाना पुर्शा धर्मशाष्य परंतव परंतव कहा है जो अपने शत्रों को सजा देता है अर्जुन का नाम परंतव दिया है परंतव जिसको देखते ही शत्रु भागते हैं काम, क्रोध, मद, मो, मत्सर, लालच यह विशेश शत्रु हैं यह अर्जुन की पास नहीं ठिकते अर्जुन को संबोधित करें, परंतव कहकर, हे परंतव, यह कहा से तुझे मोह आ गया, कि मेरे मर जाएंगे मोह तो तेरे पास ठिकता ही नहीं, यू आर ए चैस्टाइजर आव दाइनेमीज, तुम तो अपने शत्रों को सजा देने वाले हो इसलिए भगवान के एक एक वानी में ग्यान वान है, ग्यान का बान छुपा हुआ है अर्जुन को बान मार रहे हैं परंतप कह करके, अर्जुन मोह ग्रस्त है, संसार मोह ग्रस्त है, भगवान ने बान मारा है परंतप कह करके कि तुम ब्रह्म स्वरूपा आत्मा हो, तुमसे तो ये कामकरोद मदमो भैवीत होते हैं, तुमारे पास नहीं फटकते, फिर ये तुम्हें क्या हो गए आज? कि तुम कामी बने हुए हो, भोगी बने हुए हो, क्रोधी बने हुए हो, मोहित हो रहे हो, मेरे और मैं और मेरे पर, शरीनों पर, इन खजानों पर, इन कार और बंगलों पर, इपद और प्रतिष्ठाओं पर, ए सरद्धाना पुरसाप धर्मश्याश्य परंतव ए प्राप इमाम मुझे प्राप्त नहीं कर सकते जिनके इर्दे में सरद्धा नहीं है वो मुझे जानी नहीं सकते प्राप्त करना तो बहुत दूर है तो बताएए जिन लोगों के इर्दे में भगवान सरी कृष्ण के प्रती एक प्रतिशत भी सरदा नहीं है और वो गीता की व्याख्या करते हैं उनको कैसे भगवान समझ भगवान की समझ प्राप्त होगी भगवान की भी बिसे में, वो बला, क्या व्याख्या करेंगे? और क्या भगवान को जानेंगे? और कैसे भगवान को प्राप्त होंगे? जिनकी नीम खोक ली है, वो कैसे भवान उठाएंगे? उठाएं नहीं सकते? कैसे कदम उठाएंगे भगवान की और भक्ती की और भगवान के धाम की और जाने के लिए मोक्ष को पाने के लिए जिनकी सरदाई, सरदारूपी नीम खोक लिए है कैसे कदम उठाएंगे पंगा आदमी कैसे आगे कदम बढ़ाएगा जिसके पाउं काम ही नहीं करते ऐसे ही है जिनकी सरदाई खोक लिए है सरदाई नहीं इरदे में बगवान के प्रति सरदा नहीं है और वो गीता की व्याक्या करते हैं ऐसी व्याक्या हैं जूट हैं गीता के पवित्री स्लोकों के साथ में पोती हुई श्याई है जिसमें केवल उनकी ही वासना छप्पी हुई है भगवान कहना क्या चाते हैं और वो कह क्या रहे हैं अपने स्वार्थवश पवित्र भक्त के भगवान के शुद्ध भक्त के मुख से निकले हुए हुआनी सुननी चाहिए समझनी चाहिए तद्विद्धी प्रणी पातिन परिप्रश्णेन सेवया उपदेख्षंतीते ग्यानम ग्यानिनह तत्व दर्शना जिन ग्यानी भक्तों ने मुझे तत्व से जान लिया है उनके चरणों में हे अर्जुन जाकर प्रणाम कर और उन से वो विद्या प्राप्त कर जिस विद्या के प्राप्त हो जाने से मेरी भक्ती मेरी परा भक्ती की प्राप्ती होते है मेरी प्राप्ति होती है सरद्धाई नहीं है ऐसे गुरू के पास जाके तुम क्या लोगे भगवान को समझ लोगे नहीं